सब गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। सुरेश ढाका कौन है, किसके साथ रिश्ते हैं, कहां से ये अधिगम कोचिंग का मालिक बना, इसके साम्राज्य को देखिए आप, जहां पर जयपुर के गुजर की थड़ी में इसने इस तरह से बड़े स्तर पे कोचिंग का फर्जीवाड़ा कर रखा है। अधिगम कार्यालय आरएस व्याख्याता रीट सेकंड ग्रेड, यही रीट सेकंड ग्रेड की परीक्षा हो रही है जिसका पेपर आउट हुआ है और आरोप लगा है सुरेश ढाका पर। सुरेश ढाका जब शनिवार को सुबह पेपर आउट हुआ तो सुबह सुबह चाय पी रहा था, मगर जब उदयपुर पुलिस को सब कुछ पता चल चुका था सुरेश ढाका के बारे में, तो चाय पीते पीते सुरेश ढाका कहां गायब हो गया कि राजस्थान पुलिस के राडार से गायब हो गया है। यह जानने के लिए पहुंचे हैं हम अधिगम कोचिंग क्लासेस में। यहां पर कुछ कर्मचारी काम कर रहे हैं जो एडमिशन का काम करते हैं बच्चों के, उनसे बातचीत करते हैं। क्या नाम है आपका?
कमलेश।
कमलेश जी, कौन मालिक है इसका?
मालिक का तो हमें नहीं पता, भगवती जी हैं, कल आए थे पुलिस वाले, और तब हमें पता चला कि भगवती जी नाम से है कोई मालिक।
आप कभी मिले हैं?
नहीं, हमें नहीं मिला।
कब से काम कर रहे हैं?
अभी छः महीने से, छः सात महीने से काम कर रहा हूँ।
सुरेश ढाका से कभी मिले हैं?
हाँ, वो कई बार आए हैं, देखा जरूर उनको, एक दो बार आए तब।
अब जबकि यहां पर आरोप लग रहे हैं कि क्वेश्चन पेपर आउट करने का मास्टरमाइंड सुरेश ढाका है, तो किस तरह से यहां पर पुलिस आई है, क्या पूछताछ कर रही है?
बिल्कुल पुलिस आई है, कल आए थे पुलिस वाले, और जो अपने यहाँ पे मैनेजमेंट जो संभालते हैं धर्मेंद्र जी हैं, उनके साथ ही हैं, कार्रवाई की जा रही है, जो भी पूछताछ की जा रही है उनसे।
क्या आप लोगों को पहले पता था कि पहले की प्रश्न पत्र आउट होने पर भी सुरेश ढाका का नाम आ चुका है?
नहीं, इसका कुछ नहीं पता है हमें तो। जब सोमवार को यहाँ आए सुबह तब पता चला, क्योंकि पेपर भी जब मेरे घर पे तो पत्रिका आती है, तो पत्रिका में ऐसा कुछ था ही नहीं। सो, <clears throat> सोमवार को सुबह यहाँ आया तब पता चला कि भास्कर में कल ऐसा कुछ आया था। सोमवार को पता चला मैं तो।
शनिवार को सुबह, शनिवार को सुबह जब बच्चे पेपर देने पहुंचे थे तब पेपर आउट हुआ था और इनका कहना है कि हम लोगों को पता नहीं। आप, आपका नाम क्या है?
जितेंद्र कुमार।
आप कितने दिनों से नौकरी कर रहे हैं?
तीन महीने से नौकरी कर रहा हूँ सर।
तीन महीने से। तो तीन महीने में आपको भी पता नहीं मालिक कौन है?
नहीं सर, जैसे कल ही हमको पता चला था कि भगवती देवी के नाम से ये रजिस्टर्ड है कोचिंग, और प्रेजेंट में जो धर्मेंद्र सर है चौधरी जी, वही इसको संभाल रहे हैं, वही इसके संचालक है प्रेजेंट में।
मालिक के बारे में पता नहीं।
नहीं सर, बिल्कुल भी नहीं पता हमको, <clears throat> जरूरत ही नहीं पड़ती। धर्मेंद्र चौधरी सर ही संभाल रहे हैं प्रेजेंट में इसको।
धर्मेंद्र चौधरी यहाँ पर व्यवस्थापक हैं जो पुलिस के साथ गए हैं, लेकिन ये देखिए किस तरह से यहाँ पर मां सरस्वती और डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम इनकी तस्वीर लगाकर और इस तरह का गोरख धंधा अगर हो रहा है तो आप समझ सकते हैं कि सुरेश ढाका कितने बड़े स्तर पे वो इस मामले में लिप्त है। भगवती देवी के नाम से ये कोचिंग रजिस्टर्ड है, वो भी सांचोर के रहने वाली हैं या रहने वाले हैं, पता नहीं, जालोर के ऐसा कहा जा रहा है। हमें बताया गया कि जालोर के किसी गांव में हैं इसके मालिक, जो कभी यहां पर आए नहीं हैं। तो यानी कोचिंग खोलने में भी फर्जीवाड़ा है यहां पर, जो फैकल्टी पढ़ा रहे हैं वो कभी मालिक से मिले नहीं हैं। तो किस स्तर पर कहां पर कैसे सुरेश ढाका ऑपरेट करता था आप समझ सकते हैं। दो दो बार, एक बार नहीं, दो दो बार प्रश्न पत्र आउट करने के मामले में उसका नाम आ चुका है, मगर एसओजी ने कभी पूछा तक नहीं। यहां पर रिसेप्शन के पीछे एडमिशन की जगह है और स्टाफ बैठते हैं यहां पर, और इसके ऊपर जो है क्लासेस चलते हैं, जहां पर आप सीसीटीवी कैमरे में देख सकते हैं। आज क्लास खाली है अभी, बच्चे कम दिखाई दे रहे हैं, वरना यहां पर इतनी ज्यादा भीड़ आपको आप देखेंगे आ, इसके यूट्यूब चैनल्स पे तो इतनी ज्यादा भीड़ आपको दिखाई देगी आ, इस दफ्तर के बाहर, तो समझा जा सकता है कितने बड़ी संख्या में बच्चे यहां पर आते थे। अब क्या पढ़ने आते थे, कैसी सफलता देखकर आते थे, क्या इस तरह से सफलता दिलाई जाती थी। मगर बड़ा सवाल यही है कि सुरेश ढाका जिन नेताओं के संपर्क में था उन नेताओं से पुलिस पूछताछ क्यों नहीं कर रही है। जब पहले के प्रश्न पत्र आउट होने में सुरेश ढाका का नाम आया तो एसओजी में किस नेता ने फोन करके उसे बचाया था, क्योंकि एक बड़े नेता के बेटे का नाम आ रहा है जिसने एसओजी में फोन करके ऐसा कहा जा रहा है कि कहा था कि सुरेश ढाका को ना पकड़ा जाए। क्योंकि बार बार इस तरह की बात आ रही है कि जालोर जालोर जालोर, मगर ये जो प्रश्न पत्र आउट हुआ है वो आरपीएससी से आउट हुआ है, क्योंकि प्रिंटिंग प्रेस से अगर ये प्रश्न पत्र आउट होता तो केवल 80 सवाल उसमें नहीं मिलते, बल्कि पूरे 100 के 100 सवाल मिलते। 80 फीसदी अगर सवाल मिल रहे हैं तो इसका मतलब कि आरपीएससी से आउट हुआ है। आरपीएससी से क्या कनेक्शन था इसके बारे में पता नहीं लग सकता है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि अगर इन लोगों को पता नहीं है, जो स्टाफ काम कर रहे हैं उन्हें कल पता चला है कि ये कोचिंग किसके नाम से है, तो आप समझ सकते हैं कि ये गड़बड़ झाला कितने बड़े स्तर पे चल रहा है, किसके नाम से कहां क्या संचालन हो रहा है, सरकार को यह भी पता नहीं। ऐसे मामले में जब इतनी बड़ी संख्या में पेपर आउट हो रहे हैं और कोचिंग संचालकों का नाम आ रहा है पेपर आउट कराने में, कम से कम तब तो पूछताछ होनी चाहिए थी, मगर सरकार चुपचाप, ऐसा लगता है कान में तेल डालकर सोई हुई है, जिसकी वजह से लाखों छात्रों का भविष्य जो है वो अंधकार में हो रहा है। सुरेश ढाका कहां मिलेगा, कहां पर है, किसने भगाया है, कहां पर छुपा है, पुलिस खोज रही या नहीं खोज रही है, डीजीपी तक का इस पर कोई जवाब आ नहीं रहा है। इसीलिए हम बार-बार पूछ रहे हैं कि आखिर सुरेश ढाका का आका कौन है, और इस सवाल का जवाब हम तलाशते रहेंगे। सेकेंड ग्रेड टीचर परीक्षा के पेपर आउट करने वालों में से मुख्य आरोपी भूपेंद्र सहारण उर्फ भुप्पी का ये मकान है। काश रीट के समय जब इसका नाम आया था तब राजस्थान के स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप यानी एसओजी यहां पर पहुंच पाती और भूपेंद्र सहारण को पकड़ पाती। पुलिस वैसे कहीं भी पहुंच सकती है, मगर क्यों नहीं पहुंची है, कहानी यही है। कौन है इसका आका और कौन इसे बता, बचा रहा था, ये बड़ी बात है कि आखिर ये कैसे बच रहा था। अभी घर पर ताला लगा हुआ है क्योंकि आज उदयपुर पुलिस पहुंची है और घर के बाकी सभी सदस्यों को यहां से उठाकर ले गई है। अभी तक यही मौजूद थे। रजनी विहार में ये भुप्पी का मकान है, जिसके बारे में सुरेश विश्नोई जो प्रिंसिपल है पकड़ा गया है, उसने कहा कि भूपेंद्र सहारण और सुरेश ढाका यही दोनों थे जो लगातार उसे संपर्क में थे जयपुर से और बातचीत कर रहे थे। कहने वालों का तो यहां तक कहना है कि सुरेश ढाका और भूपेंद्र सहारण नहीं पकड़े जाएंगे, क्योंकि जब पकड़े जाएंगे तो राज कई नेताओं के, कई अधिकारियों के फांस हो सकते हैं, इसलिए पता है कौन कहां है, फिर भी नहीं पकड़ा जा रहा है। बड़ा सवाल यही है कि रीट मामले की जांच कर रही एसओजी ने अगर पकड़ा होता तो आज ये जो 12-14 लाख सेकेंड ग्रेड टीचर के परीक्षार्थी हैं उन्हें नहीं रोना पड़ता। मगर सरकार कह रही है कि हम सख्त कार्रवाई करेंगे। सख्त कार्रवाई कैसे हो रही है आप देख सकते हैं यहां पर। ये भूपेंद्र सहारण जो है वो रेलवे में कर्मचारी था। इससे पहले वो कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में भी पेपर लीक कर चुका है। तब से हम ये आवाज उठा रहे हैं। कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में पेपर लीक किया, रीट में नाम आया, इसके अलावा कई आरएएस 2018 में भी इसका नाम आया था, मगर तब भी पुलिस नहीं जागी, सरकार नहीं जागी। वही सवाल है, क्या सिस्टम में कौन था इसका आका?
और इसका जो भाई है वो राजस्थान पुलिस में हेड कांस्टेबल था, वो पाली में तेल चोरी के आरोप में बर्खास्त हुआ है। दोनों भाई रेलवे और पुलिस की नौकरी से बर्खास्त हैं और यहाँ पर देख सकते हैं कितने आराम से यहाँ पर आ, मकान बना के रह रहे हैं और पुलिस को पता तक नहीं चल पाया, पता नहीं चल पाया या फिर पता करना नहीं चाह रही थी, क्योंकि अगर जयपुर में इस तरह से मकान बनाकर आरोपी रह रहा हो तो ऐसा हो नहीं सकता है कि पुलिस को मिले नहीं। हालांकि सुबह घर के बाकी सदस्यों को पुलिस ले गई है, लेकिन बड़ा सवाल है कि आखिर सिस्टम में कहां छेद है, कहां लीक है, जो पेपर लीक करने के बाद भी ये बच जाते हैं। क्या वाकई ये पकड़े जाएंगे? क्योंकि ये जब पकड़े जाएंगे तभी बताएंगे कि आरपीएससी से कौन इन्हें पेपर दे रहा था। कैमरा के साथ शरद कुमार, Rajasthan Tak.